Hello everyone, welcome to Engineers Education Point. इस वीडियो में Power Grid Corporation of India Limited का जो एग्ज़ाम हुआ है पाँच पाँच दो हज़ार तेईस का, उसका क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे। ये question paper diploma training electronics engineering के लिए है, ठीक है। ये पाँच मई को एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया गया है, उसका Question paper है। तो इसके Question paper को हम लोग देखेंगे किस तरह का क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए क्वेश्चन की ओर आते हैं। पहला क्वेश्चन है, what is the value of drain current in an FET according to Shockley equation if I D S S equal to ten milli ampere, V G S equal to minus three volt, V P equal to minus six volt दिया हुआ है। और निकालना क्या है, तो निकालना है ड्रेन करंट का वैल्यू निकालना है, आईडी का वैल्यू निकालना है। क्या क्या दिया हुआ है तो देखिए आई डी एस एस ये दिया हुआ है दस मिली एम्पेयर और वी जी एस दिया हुआ है माइनस थ्री वोल्ट, वी पी दिया हुआ है माइनस सिक्स वोल्ट। अब देखिए यहाँ पे शॉकले इक्वेशन से क्या होता है, शॉकले इक्वेशन कहता है I D equal to होता है drain current equal to I D S S one minus V G S, one minus V G S बट्टे वी पी का होल स्क्वायर, वी जी एस बट्टे वी पी का होल स्क्वायर। अब यहाँ इस फार्मूला से निकाल लीजिए, यहाँ पे आई डी निकालना है ना ड्रेन करंट, तो I D equal to क्या हो जाएगा, I D equal to हो जाएगा आई डी एस एस कितना दिया हुआ है, आई डी एस एस दिया हुआ है टेन मिली एम्पेयर, दस मिली एम्पेयर दिया हुआ है। वन माइनस वी जी एस कितना दिया हुआ है, तो वी जी एस है माइनस थ्री वोल्ट, तो माइनस थ्री बट्टे वी पी है माइनस सिक्स, माइनस माइनस कट जाएगा और इसका होल स्क्वायर, तो कितना आ जाएगा equal to ten milli ampere, one minus three by six है तो वन बाई टू हो जाएगा का होल स्क्वायर। अब कीजिए इसको तो दस, ये हो गया दो माइनस एक बट्टे दो का होल स्क्वायर, मतलब दस गुने एक बट्टे दो का होल स्क्वायर, तो दस गुने एक बट्टे चार कितना आ जाएगा, two point five milli ampere आ जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा, option A. I D equal to I D S S one minus V G S बट्टे वी पी के होल स्क्वायर, ये शॉकले इक्वेशन कहता है, ठीक है ना। तो यहाँ से हम लोग ड्रेन करंट कैलकुलेट कर लिए, 2.5 मिली एम्पियर आया। चलिए क्वेश्चन नंबर टू की ओर चलते हैं। कह रहा था first 16 bit micro processor is, पहला 16 बिट माइक्रो प्रोसेसर जो है कौन सा है ये बताना है।
तो सबसे पहला जो है 16 बिट का माइक्रो प्रोसेसर कौन सा है, तो 8086 जो है ये 16 बिट का माइक्रो प्रोसेसर होता है। कितने बिट का होता है? 16 बिट का माइक्रो प्रोसेसर होता है। 16 बिट का micro processor 8086, option C हो जाएगा, सी। ये 16 बिट का होता है। कितने बिट का? तो इसका जो डेटा बस होता है 8086 का डेटा बस जो है वो 16 बिट का होता है, और एड्रेस बस जो है, address bus, address bus 20 bit का होता है 8086 में। वो ये 16 बिट का माइक्रो प्रोसेसर होता है। इसमें जो पिन की संख्या होता है वो 40 पिन होता है, ठीक है ना। वही अगर हम लोग 8085 की बात करें, इंटेल 8085 की, तो इंटेल 8085 जो है ये 8 बिट का माइक्रो प्रोसेसर होता है, 8 बिट का माइक्रो प्रोसेसर होता है। और इसमें जो है data bus, data bus 8 bit का होता है, और एड्रेस बस, एड्रेस बस जो है ये 16 बिट का होता है, ठीक है। इसमें भी टोटल पिन कितना होता है, तो टोटल 40 पिन होता है, 40 पिन होता है टोटल। टोटल जो पिन की संख्या होता है वो 40 होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 क्या कह रहा है, in an electrical circuit two resistor of 20 ohm and 30 ohm are connected in parallel across 60 volt DC supply. Compute the current through 20 ohm resistor. देखिए दो रेसिस्टर है जिसको पैरेलल में कनेक्ट किया गया है 60 वोल्ट डीसी सप्लाई से, ठीक है, 60 वोल्ट डीसी सप्लाई से पैरेलल में कनेक्ट कर किया गया है। मतलब मान लीजिए यहाँ पे ये आपका मान लीजिए वोल्टेज सोर्स है, कितना वोल्ट, 60 वोल्ट का है, और यहाँ पे दो रेसिस्टर लगाया गया है, दो रेसिस्टर है, एक 20 ओम है और एक 30 ओम का है। ये 20 ओम हो गया और ये 30 ओम हो गया, ठीक है। अब यहाँ तक जो करंट आएगा वो तो आई ही आएगा। अच्छा, पैरेलल में कनेक्ट किया गया है दोनों रेसिस्टर को, तो करंट दोनों में क्या हो जाएगा, अलग अलग। इसमें मान लीजिए I one होगा तो इसमें आई टू हो जाएगा। अब वोल्टेज क्या होता है, सेम होता है, तो V equal to I R हम लोग जानते हैं। अब V कितना, दोनों रेसिस्टर में तो सेम ही होगा, तो 60 वोल्ट हो गया। और I निकालना है, और किसमें निकालना है, तो 20 ओम में निकालना है, तो 20 ओम में रेसिस्टर का वैल्यू 20 हो गया, तो I equal to कितना आ जाएगा, साठ बट्टे बीस, मतलब बीस तिरी साठ, तीन एम्पियर हो जाएगा, 3 एम्पियर हो जाएगा, ठीक है ना। अगर 30 ओम में पूछता तब, तो 30 ओम में पूछता तो 60 इक्वल टू क्या हो जाता, आई गुने 30, मतलब I equal to two ampere, two ampere आ जाता, ठीक है। 30 ओम में पूछता तो 2 एम्पियर, 20 ओम में पूछा है तो 3 एम्पियर हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा, डी। चलिए क्वेश्चन नंबर 4 की ओर चलते हैं। कह रहा है इन एन इंडक्टर, किसमें, इंडक्टर की बात कर रहा है।
हाँ, इंडक्टर में, in an inductor the tendency of the core to retain magnetic polarity is known as. कह रहा है इंडक्टर में जो कोर का जो टेंडेंसी होता है टू रिटेन, मतलब मैग्नेटिक पोलैरिटी को रिटेन करने का जो प्रॉपर्टी होता है, टेंडेंसी होता है किसमें, इंडक्टर में, उसको क्या कहते हैं, तो उसको रिटेंटिविटी बोलते हैं, ठीक है। कोर जो होता है, जो इनर वाला पार्ट होता है कोर, उसका जो प्रॉपर्टी होता है मैग्नेटिक पोलैरिटी का रिटेन करने का, रखने का, तो उस उस टेंडेंसी को रिटेंटिविटी बोला जाता है। ऑप्शन फोर का ए हो जाएगा। ये POWER GRID CORPORATION OF INDIA LIMITED PGCIL का Question paper है, Diploma Trainee Electronics का, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है, consider the following number in sequence zero one two one zero one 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 two two zero दिया हुआ है। बेस पूछ रहा है जो इसका बेस कितना होगा। तो देखिए इसका बेस के लिए कौन कौन सा नंबर यूज किया गया है, तो इसमें जीरो वन और टू यूज किया गया है, ठीक है ना। तो इसका जो बेस है वो थ्री हो जाएगा। जैसे ऑक्टल नंबर सिस्टम के लिए बेस, ऑक्टल नंबर सिस्टम में कहाँ से कहाँ तक होता है, जीरो से लेकर सेवन तक। डेसिमल, डेसिमल में जीरो से लेकर नाइन तक। तो इसी तरह से यहाँ पे जीरो वन और टू का यूज किया गया है, मतलब इसका जो लेटेस्ट होगा वो थ्री होगा बेस। अब देखिए यहाँ पे सपोज कीजिए जीरो वन टू तो है, वन जीरो बेस थ्री में है, तो डेसिमल में इसका वैल्यू कितना होगा, वन इंटू थ्री के power one plus zero into three के पावर जीरो इक्वल टू कितना आ जाएगा, तीन प्लस जीरो तो तीन आ जाएगा। तो जीरो वन टू ये थ्री हो गया। उसी तरह वन वन का निकालिएगा, मान लीजिए इसका बेस थ्री है, डेसिमल में आप निकाल रहे हैं, तो वन इंटू थ्री के पावर वन और प्लस वन इंटू थ्री के पावर जीरो, तो तीन और प्लस तीन पे पावर जीरो एक होता है, तो एक गुने एक तो एक हो जाएगा, तो चार। तो देखिए इसका वैल्यू हो गया तीन और इसका वैल्यू तीन, इसका वैल्यू चार, कब बेस थ्री में होगा था। उसी तरह वन टू का वैल्यू पाँच हो जाएगा, टू वन टू जीरो का वैल्यू सिक्स हो जाएगा, इस तरह से चले तो इसका बेस थ्री हो जाएगा, बेस थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कह रहा है a meter moment with internal resistance twenty ohm and shunt resistance ten ohm is required to measure twenty milli ampere, what is the current sensitivity. Current sensitivity निकालना है, तो इस क्वेश्चन में थोड़ा सा चेंजिंग होगा, करंट सेंसिटिविटी नहीं, यहाँ पे जो होगा फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट निकालना होगा, ठीक है ना, क्योंकि मिली एम्पियर में दिया हुआ है, करंट सेंसिटिविटी तो होता है रेडियन पर एम्पियर में, तो फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट निकालना है। मतलब क्या क्या दिया हुआ है, इंटरनल रेसिस्टेंस दिया हुआ है आर एम, आर एम दिया हुआ है नब्बे ओम, और क्या दिया हुआ है शंट रेसिस्टेंस जो है दिया हुआ है दस ओम, और is required to measure twenty milli ampere, I is equal to twenty milli ampere ये दिया हुआ है। What is the full scale deflection current निकालना होगा, I am निकालने के लिए बोला है, ठीक है ना। Current sensitivity one by, one by full scale deflection current होता है, ठीक है ना।
तो देखिए फार्मूला आप लोग जानते हैं, R S H equal to क्या होता है, R S H equal to R M बट्टे आर एम बट्टे क्या होता है, आई बट्टे I am minus one. ठीक है, यहाँ से आप डायरेक्टली करके I am का भी निकाल करके निकाल सकते हैं, हम डायरेक्ट इस फार्मूला का यूज कर ले रहे हैं। तो आर एस एच कितना दिया हुआ है, आर एस एच दिया हुआ है दस ओम इक्वल टू हो जाएगा नब्बे बट्टे आई दिया हुआ है दस, सॉरी आई कितना दिया हुआ है बीस मिली एम्पियर है ना, तो बीस बट्टे I am minus minus one. अब इसको सॉल्व कर दीजिए तो क्या है दस इक्वल टू नब्बे बट्टे बीस माइनस I am बट्टे I am हो जाएगा, हो जाएगा ना। अब इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए इधर, तो इधर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कीजिएगा तो क्या आ जाएगा, बीस दही के दो सौ माइनस दस I am बट्टे I am equal to नब्बे हो जाएगा। तो नब्बे गुने I am तो नब्बे I am हो जाएगा। अब यहाँ से देखिए क्या आ जाएगा, दो सौ माइनस दस I am equal to नब्बे I am आ जाएगा। तो ये दस I am को उधर ले जाएगा तो सौ I am हो जाएगा, तो दो सौ इक्वल टू कितना हो गया सौ I am. तो I am equal to क्या हो जाएगा दो सौ बट्टे सौ, टू मिली, टू मिली एम्पेयर आ जाएगा, two milli ampere full scale deflection current, ठीक है ना। और करंट सेंसिटिविटी तो one by full scale deflection current होता है। तो यहाँ पे अकॉर्डिंग टू ऑप्शन जो दिया है फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट ही निकलेगा, मतलब टू मिली एम्पेयर हो जाएगा option D, full scale deflection current, full scale deflection current निकलेगा I am का वैल्यू, करंट I am का वैल्यू, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। सेवन है L V D T consume. L V D T क्या होता है, लीनियर वेरिएबल डिस्प्लेसमेंट ट्रांसफार्मर, ठीक है। ये एक तरह का ट्रांसड्यूसर है जिसके मदद से डिस्प्लेसमेंट को मेजर किया जाता है। तो एल वी डी टी जो होता है वो कितना पावर कंज्यूम करता है, तो L V D T consume low power को कंज्यूम करता है, है ना, लो पावर को कंज्यूम करता है and has lower hysteresis loss. और इसमें जो हिस्ट्रेसिस लॉस होता है वो लोअर होता है, बहुत ही कम होता है, ठीक है ना। एल वी डी टी में एक प्राइमरी वाइंडिंग होता है क्योंकि ट्रांसफार्मर का यूज किया जाता है, एक प्राइमरी वाइंडिंग होता है और दो सेकेंडरी वाइंडिंग होता है। दोनों सेकेंडरी वाइंडिंग के वोल्टेज का जो डिफरेंस होता है वही उसका आउटपुट वोल्टेज होता है, ठीक है। तो LVDT consumes low power and has lower hysteresis loss. Option कौन सा हो जाएगा? सेवन का सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एट क्या कर रहा है, एक क्यूआर कोड, जो क्यूआर कोड आप लोग देखते हैं स्कैन करते हैं उसी की बात हो रहा है, ठीक है ना। तो क्यूआर कोड बोल रहा है, जो क्यूआर कोड हम लोग स्कैन करते हैं उसी की बात हो रहा है। एक क्यूआर कोड, अ, कंसिस्ट ऑफ, तो क्या होता है, ब्लैक स्क्वायर रहता है, ठीक है। देखेंगे क्यूआर कोड को, arrange in a square grid on a white background, white background में जो है स्क्वायर ग्रिड पे जिसको अरेंज किया जाता है, ठीक है ना। आप देखेंगे, अ, क्यूआर कोड को तो वो जो है ब्लैक स्क्वायर होता है जो कि अरेंज किया जाता है square grid on a white, white background पे। ऑप्शन सी हो जाएगा, एट का सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा है what is, what is the number of power supply signal in 8085 microprocessor. 8085 microprocessor में जो है कितना number of power supply signal जो है यूज किया जाता है, तो दो जो है यूज किया जाता है, टू। ऑप्शन नाइन का बी हो जाएगा, दो यूज किया जाता है। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए क्या कह रहा है, in pulse amplitude modulation, P A M का बात हो रहा है, पल्स एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन का, P, P A M pulse amplitude modulation का बात हो रहा है। In pulse amplitude modulation amplitude of a carrier consisting of periodic train, train of rectangular pulses is varied in proportional to the sample value of the message signal. Option क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, टेन का बी हो जाएगा। अब देखिए इसमें क्या होता है, पल्स एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन में एम्पलीट्यूड जो है वो वेरी करता है, एम्पलीट्यूड वेरी करता है, है ना, एम्पलीट्यूड वेरी करता है। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, टेन का बी। तो इसमें हम लोग दस क्वेश्चन को देखें, POWER GRID CORPORATION OF INDIA LIMITED, अ, जिसका एग्जाम पाँच मई दो हज़ार तेईस को कंडक्ट हुआ था, ठीक है ना। Diploma Trainee का जूनियर इंजीनियर का एक Question paper है। नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग अगले, अ, वीडियो में करेंगे। Thank you for watching this video, thank you so much.